नमस्कार, मैं वैभव the unmilan के इस प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत करता हूं। हम सिलोजिज्म और Venn Diagram की पढ़ाई कर रहे थे। कल हमने कुछ क्वेश्चंस अभी प्रीवियस ईयर हम कर रहे थे और कुछ एडवांस लेवल क्वेश्चंस के साथ मैंने ऐड किए थे। कल कुछ होमवर्क दिया था और बोला था कुछ अलग क्वेश्चंस और कराऊंगा, और उसके अलावा कुछ क्वेश्चंस ना हम खुद से मैं इमीडिएट अभी लिखूंगा और आप लोगों से कराऊंगा। कल एक होमवर्क दिया था डिविडेंड, प्रॉफिट और एक बोनस, इन तीनों को लेकर मैंने बोला था एक Venn Diagram बनाने के लिए, और हमने कहा था कि आप लोग कोशिश करना उसका करके आना। चलिए ठीक है, सबसे पहले सवाल पे ही चलते हैं। ठीक है, ये सवाल जब भी आए ना इनको हमेशा करके आना, क्योंकि ये इजी होते हैं और सबसे बड़ी बात ना स्कोरिंग होता है, इसमें ऑप्शन से भी आप एलिमिनेट करके कर सकते हो जो है। ठीक, हमारा स्लाइड नंबर ये रहा। ठीक, ये सवाल था जो है, मैंने कहा था इसको जो है अब करने का ट्राई करना क्लास में। सवाल था प्रॉफिट, डिविडेंड और बोनस। देखिए <coughs> समझिए प्रॉफिट क्या है, व्हाट इज़ प्रॉफिट। प्रॉफिट जो है आपका ना, हिंदी में बात करें तो लाभ। एक कंपनी चलती है, हज़ार रुपये लगाती है, डेढ़ हज़ार रुपये कमाती है, तो पाँच सौ रुपये उसका लाभ है। ठीक, हज़ार इन्वेस्ट की, पंद्रह सौ पाई, ये पाँच सौ इसका शुद्ध लाभ है। ठीक, डिविडेंड, डिविडेंड क्या है, लाभांश है। ठीक, लाभांश मतलब अ पार्ट ऑफ लाभ। लाइक इसने पाँच सौ रुपये कमाए तो ये जो इसने एक हज़ार रुपये लिए थे ना, चार लोगों से लिए थे। इसने बोला था कि जब हमारा प्रॉफिट आएगा तो हम आपको ये लौटा देंगे। चार लोगों से ढाई ढाई सौ रुपये लिया था। ठीक है, अब जब ढाई सौ रुपये लिया था तो ढाई सौ रुपये सबको लौटाने भी थे, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट हो गया पाँच सौ, उन्होंने एक्सेप्ट एक्सपेक्ट किया था चार सौ, <coughs> प्रॉफिट हो गया सौ रुपया ज़्यादा। तो अब जो दो सौ पचास का इनको जो इन्होंने कहा था कि आपको दो सौ पचास का हम दो सौ साठ देंगे, तो दस तो इनका लाभ है। ठीक, और इस जो ये लाभ में से ये कुछ पार्ट जो है, जो प्रॉफिट एक्स्ट्रा हुआ है ना, इसमें से कुछ पार्ट इनको दे देते हैं, इसी को डिविडेंड बोलते हैं, लाभांश बोलते हैं। ठीक, इन्वेस्टमेंट पे जो मिलता है <coughs> तो ये आपके लाभ में से दिया जा रहा है, तो आपके लाभ का सर्कल अर्थात कि प्रॉफिट का सर्कल बनेगा, इसी के अंदर आपका डिविडेंड होगा। ठीक, बोनस क्या है? <coughs> बोनस को आप ऐसे समझो ना कि हम लोग गए थे जो है, अपने कहावत सुनोगे, आम के आम गुठलियों के दाम, मतलब बगीचे गए थे आम लेने के लिए, तो आम हमने जो है <clears throat> आम को खाया और आम के जो बीज होते हैं ना, तभी एक नर्सरी वगैरह मिल गया। उसने कहा भैया ये जो आम खा रहे हो ना बहुत अच्छे हैं, अब ये जो बीज है इसका ना ये मुझे दे दो। तो आपने कहा ठीक है भैया दे तो देंगे, लेकिन हमारे पास सौ बीज हैं आम के, ऐसा करो ना आप एक बीज का एक रुपये दे दो। <coughs> ठीक, मैं एग्जैक्ट कहावत के हिसाब से बता रहा हूँ ताकि आप लोग जल्दी समझ पाओ। तो लाभ तो पैसे तो सिर्फ आपको आम को मिलने चाहिए थे, लेकिन आप जो है गुठलियों को भी बेचा है, तो ये जो बोनस है ना ये अतिरिक्त लाभ है। पचास हज़ार एक आदमी की सैलरी है, उसी महीने में दिवाली आ गई, कंपनी ने दस परसेंट अर्थात कि पाँच हज़ार रुपये बोनस दे दिया। ठीक, तो ये भी जो है अ पार्ट ऑफ लाभ है। ठीक।
आपका बोनस, ठीक, अतिरिक्त लाभ। तो इसका कुछ ऐसा Venn Diagram बनेगा जो है, ठीक। आप लोगों ने अगर ये किया होगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया होगा तो अब समझ लो ये कैसे होगा। और ये आएगा, आएगा का मतलब आने की संभावना है इस टाइप के सवाल की। सवाल को देखो, आपको सवाल जनरली जो है दोनों भाषा में होते हैं, तो उसके लिए परेशान मत होना, आप समझ लोगे उसको देख के ही कि कैसा है ये, ठीक। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम। ये करा दिया था, ये करा दिया था, ये भी करा दिया था, ये मैंने कहा था करके आना आप। देखिए क्वेश्चन में जो है तीन डायग्राम्स दिए हुए हैं, एनिमल के लिए एक सर्कल है, पूंछ के लिए एक सर्कल है, ब्राउन के लिए एक सर्कल है, <coughs> ठीक है। नंबर से अलग अलग इंटर, इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन अर्थात कि <coughs> कौन किस में कॉमन है, कौन बिल्कुल एलोन है। लाइक वन टू और थ्री, ए और बी दो डायग्राम है, तो यहाँ दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट ये है बी, ये दोनों में कॉमन है, ठीक। अगर पूछा जाए ऐसा कौन है जो ए और बी दोनों में कॉमन है, तो वन और थ्री नहीं होगा, बी होगा, ठीक। आप समझ गए मैं क्या बोल रहा हूँ। चलिए बहुत अच्छी बात है। सवाल बोल रहा है <coughs> which number represents brown animal which do not have tail, मतलब पूंछ तो नहीं होना चाहिए, यानी पूंछ से बाहर निकल जाइए आप। आपके पास क्या बचा, एक बचा, पाँच बचा और तीन बचा, ठीक। आगे पूछ रहा है ब्राउन, उसका ब्राउन होना भी ज़रूरी है और उसका एनिमल भी होना भी ज़रूरी है। Which number represent brown animal, तो एनिमल कौन है भैया आपका, एक और पाँच है, लेकिन वन ब्राउन तो नहीं है, ब्राउन क्या आपका है, सिर्फ और सिर्फ पाँच, ठीक। हमारे तीसरे पे हमें ये मिल गया। ये Venn Diagram का एक टिपिकल सवाल है। टिपिकल सवाल, टिपिकल क्या होता है, टिपिकल का मतलब टेढ़ा मेढ़ा नहीं होता है। किस आदमी की जो फितरत होती है जब वो काम करता है तो बोलते हैं तो बिल्कुल टिपिकल जैसा वो है, जैसे स्ट्रेट ड्राइव है, सचिन स्ट्रेट ड्राइव लगाता है तो आप कमेंट्री सुनते होगे टिपिकल सचिन तेंदुलकर, टिपिकल सचिन तेंदुलकर मतलब कि सचिन तेंदुलकर जो स्वभाव है उसको अनुरूप काम किया, ठीक ठीक है। <coughs> अगला सवाल हम देखते हैं। <coughs> चलिए ये सवाल हम लोग कल कर चुके थे जो हिंदी में, ये इंग्लिश में, बस इसमें कुछ और नहीं है। चलिए इसको आप करने की कोशिश कीजिए। मैं इंग्लिश इसके बता देता हूँ। प्राचार्य अर्थात प्रिंसिपल, पुरुष अर्थात मेन, प्राचार्य अर्थात के प्रिंसिपल, पुरुष अर्थात की मेन, महिलाएं अर्थात की आप फीमेल भी कह सकते हो, वुमेन भी कह सकते हो, वुमेन हम लिखते हैं, और मनुष्य के लिए हम ह्यूमन यूज करते हैं, ठीक। ये आपका वुमेन हो गया, ये आपका ह्यूमन हो गया, ठीक। चलिए सवाल को करने का आप प्रयास कीजिए, उसके बाद मैं बताता हूँ। कर लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर पाएंगे तो कुछ सीखेंगे कि मुझसे क्या गलती हो गई, कैसा सोचना चाहिए था, कैसे करना चाहिए था, ठीक। देखिए सवाल आपका कहता है सभी प्रधानाचार्य पुरुष हैं, अर्थात ऑल प्रिंसिपल्स आर मेन। ये हमारे प्रिंसिपल्स हो गए, ऑल प्रिंसिपल्स आर मेन, ठीक।
ठीक, आगे बढ़ता है, सम वुमेन्स आर प्रिंसिपल, यानी कि कुछ महिलाएं जो हैं प्राचार्य हैं, ये हमने बता दिया भैया, कुछ वुमेन प्राचार्य हैं। ठीक, आगे कहता है सभी मनुष्य महिलाएं हैं, ऑल ह्यूमन्स आर वुमेन। ठीक है, जितने भी ह्यूमन हैं सब वुमेन है। ठीक, ये हमारे पास हो गया। पहली लाइन क्या करती है, कहती है सभी मनुष्य पुरुष हैं, अर्थात कि ऑल ह्यूमन्स आर मेन। क्या इस डायग्राम को देख के आप ऐसा कह सकते हैं? इस डायग्राम से आप बता सकते हो कि जितने भी ह्यूमन हैं वो सबके सब पुरुष होंगे? नहीं बता सकते आप, हो भी सकते और नहीं भी हो सकते। तो पहला ऑप्शन हमारे लिए कट है। दूसरा क्या कह रहा है, <coughs> कुछ मनुष्य महिलाएं हैं, सम ह्यूमन्स आर वुमेन। देखिए डायग्राम को देखिए और समझने का फिर देखिए, अगर ऑल ह्यूमन्स आर वुमेन हैं तो सम भी डेफिनेटली होंगे ही। ठीक, यानी दूसरा आपका बिल्कुल सही है। ठीक, आपका तीसरा कह रहा है कुछ पुरुष प्रधानाचार्य हैं, पुरुष अर्थात कि main, some men's are principal. बिल्कुल देखिए ऑल प्रिंसिपल्स आर अगर मेन, अगर सारे मेन के अंदर प्रिंसिपल है तो कुछ पार्ट तो मेन का जरूर प्रिंसिपल में होगा, ये भी सही है। ठीक, अगली लाइन है जो है सभी महिलाएं पुरुष हैं। ठीक, <coughs> ऑल वुमेन्स आर मेन, ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा नहीं हो सकता, हो भी सकता है लेकिन जानकारी नहीं है तो हम इसको नहीं बता सकते। अगर लिखता सभी महिलाओं के पुरुष होने की संभावना है तो हम कहते हैं हाँ बिल्कुल है, लेकिन जब हमको नहीं पता है तो हमें जब सम का ही पता है तो हम सम की ही बात करेंगे, बाकी सब गलत है। ठीक, अगर यहाँ लिखा होता some womens are not man, तब भी हम बोलते नहीं भैया हमें नहीं पता, जो नहीं पता तो सब गलत है। ठीक, <coughs> तो आप देख पा रहे हैं दूसरा और तीसरा आपका सही है। ये क्वेश्चन हमने उठाया, ऑप्शंस की तरफ जब आप जाओगे तो आपको दूसरा और तीसरा दोनों कहीं नहीं दिखेगा, एक जगह दो लिखा हुआ है, एक जगह तीन लिखा हुआ है। अब एनटीए इसके बारे में एनटीए ने कुछ गाइडलाइंस दी हुई हैं। गाइडलाइन क्या कहती है समझने का प्रयास करें। गाइडलाइन कह रही है कि ऑप्शन दो भी सही है, ऑप्शन तीन भी सही है, आप दोनों में से कोई भी टिक कर दो, कोई भी मार्क कर दो, हम आपको पूरे नंबर देंगे। ठीक है, <coughs> वैसे तो मेरा मानना इस केस में सवाल को कैंसिल कर देना ज़्यादा उचित रहेगा। अब मेरा जो है ये सुधार प्रस्ताव जब तक वहाँ पहुँचेगा और जब तक ये सुधार होगा तब तक आपकी परीक्षा ख़त्म हो चुकी होगी। तो ठीक है, आप जो है एनटीए की गाइडलाइंस को ही मानें, और अगर आपको पता है डेफिनेटली अपने ज्ञान पर अपनी पढ़ाई पर भरोसा है, आप दोनों को देख पा रहे हैं कि दोनों ही बिल्कुल सही हैं, तो आप दो मार दो तब भी सही है, तीन मार दो तब भी सही है। ठीक है, <coughs> अगर यहाँ लिखा रहता केवल एक गलत है, केवल एक और चार गलत है, तो आप थोड़ा दिमाग लगाना, एक और चार गलत है, तब आप देखिए वो फिर बिल्कुल सटीक ऑप्शन हो ऑप्शन हो जाता, एक और चार तो सच में गलत है, वो बिल्कुल परिपूर्णता के साथ आता। या फिर पूछता यहाँ पे अगर देता कि ऑप्शन टू और थ्री दोनों सही हैं तब भी ये सही हो जाता। ठीक, तो क्वेश्चन किस तरीके से ऑप्शंस के साथ खेल सकता है ये आपको समझना है। हालांकि ये क्वेश्चन अगर पूर्ण रूप से देखें तो सही नहीं है, क्योंकि दो सही उत्तर हैं और दोनों ही बिल्कुल सही हैं, ऐसा भी नहीं कि कोई कम सही या कोई ज़्यादा सही, दोनों ही सही हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
आगे है कुछ पेन पेंसिल है, कल ये सवाल हमने इंग्लिश में कर लिया था जो है, नहीं नहीं ये सवाल नहीं था, ये दूसरा सवाल है, ठीक है। आप खुद से ट्राई करो फिर मैं इसको बताता हूँ। <coughs> देखिए पेन को पेन ही बोलते हैं, पेंसिल को पेंसिल बोलते हैं, बोतल को बोतल ही बोलते हैं, ठीक, इसमें कुछ है नहीं। आप ट्राई करो, मैं हट जा रहा हूँ, फिर मैं बताता हूँ, ठीक है। वीडियो को आप रोक के ट्राई करने का प्रयास करो, ट्राई करने का प्रयास करो, ये सही शब्द नहीं है। ट्राई और प्रयास दोनों का एक ही मतलब होता है। तो ये कौन सा शब्द हो गया, सुपरफ्लुअस, अर्थात कि अति अति अति, जो जरूरत नहीं है वो भी आपने डाल दिया। He is a better good student ना, ये तो बेटर स्टूडेंट या गुड स्टूडेंट दोनों एक साथ नहीं होता है, ठीक है। पहली लाइन है कुछ पेन पेंसिल है, some pens are pencil, some pens are pencil, ठीक, यहाँ तक कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। कोई पेंसिल बॉटल नहीं है, no pencil is a bottle, ठीक ठीक। अभी देखिए क्या है, पहला ऑप्शन है कुछ पेन बॉटल है, ये पेन है ये बॉटल है, क्या कुछ पेन बॉटल है ना, हमें नहीं पता। आगे लिख रहा है कुछ पेन बोतल नहीं है। अब आप समझो ये जो पेंसिल का सारा का सारा पार्ट है, समझो ऐसे, इस पेंसिल का जो सारा का सारा पार्ट है ना, ये कुछ भी बॉटल नहीं हो सकता है, इसके बॉटल होने की संभावना है ही नहीं। अब जो पार्ट पेन का पेंसिल के अंदर है, ये इंटरसेक्शन आप देखो यहाँ पे, अब ये तो बॉटल कभी भी नहीं होगा, तो कुछ पेन तो भैया सच में बोतल नहीं है, तो ये सही हो जाएगा। ऑप्शन टू केवल दो का अनुसरण करता है, केवल निष्कर्ष दो का अनुसरण करता है, निष्कर्ष अर्थात निष्कर्ष अर्थात की कंक्लूजन, कथन अर्थात की स्टेटमेंट, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं इसी श्रृंखला में, ठीक। <coughs> कोई भी जूता दस्ताना नहीं है, सभी दस्ताने टोपियां हैं, सभी टोपियां जैकेट हैं, ठीक। आप करने का प्रयास करो, जूता को शूज बोलते हैं, दस्ताना को ग्लव्स बोलते हैं, टोपियों को कैप बोलते हैं, जैकेट को जैकेट ही बोलते हैं, ठीक। दिया हुआ है स्टेटमेंट फर्स्ट करा, कोई भी जूता दस्ताना नहीं है, no shoes is a gloves, ठीक ठीक है, no shoes is a gloves. सभी दस्ताने टोपियां हैं, ऑल ग्लव्स आर कैप, ऐसे आप समझ लो, ये ओवर कैल मैं ऐसे ही बनाता हूँ आप लोग के समझाने के लिए, आप समझो कि इसमें पूरा ही ले गया, ठीक। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ cap, all gloves are cap, और लिखा हुआ है जितनी भी टोपियाँ हैं ऑल कैप्स आर जैकेट, ठीक। ये हो गया हमारा जैकेट, ठीक, J S C K E T. Spelling कुछ इधर उधर होती होगी तो आप समझ लेना, चेक कर लेना, गूगल सबके पास होगा, अगर यूट्यूब देख रहे हो तो गूगल भी होगा। पहली लाइन बोल रही है कम से कम कुछ दस्ताने कुछ जूते टोपियां हैं, at least some shoes are caps. अब भैया शूज़ यहाँ है, कैप यहाँ है, कोई रिलेशन है? जब नहीं है तो नहीं पता हमें, ठीक है।
सभी दस्ताने जैकेट है। अभी जो जितने भी ग्लव्स हैं ना, ये तो डेफिनेटली जैकेट के अंदर ही आएगा, क्योंकि ये कैप के अंदर है और कैप ग्लव्स के अंदर है, यानी रूम घर के अंदर है, रूम घर के अंदर है और घर बिल्डिंग के अंदर है, ठीक। अर्थात कि दूसरा सही है, इसका भी केवल दो का अनुसरण करता है, ठीक। ये देखिए जितने क्वेश्चन पिछले साल आपके आए हुए थे, सारे पैटर्न्स पे सारे तरह के क्वेश्चंस, कुछ बाहर से भी हमने क्वेश्चंस उठाए थे उसमें, वो सब हमने कर लिए, ठीक। अभी देखिए जहाँ तक प्रश्न है इस टॉपिक की, सिलोगिज्म की या Venn Diagram की, बहुत कॉमन चीज़ें हैं, बहुत साधारण चीज़ें हैं, कुछ होता नहीं है। कभी-कभी कुछ ऐसा आ सकता है जब वो कंफ्यूज लगे, जब कुछ भी कंफ्यूजिंग हो ना तो बिल्कुल जीरो से सोचना, लेयर बाय लेयर। अगर बात कर रहा है मिट्टी की, मिट्टी की बात कर, ये ऐसे समझो मिट्टी, ठीक। अगर बात कर रहा है मिट्टी की <coughs> और मिट्टी का रिलेशन पानी से दे रखा है और पानी के बारे में तालाब दे रखा है, ठीक। तो आप ज़बरदस्ती मत सोचना यार कि तालाब की सतह भी तो मिट्टी की होती है तो मिट्टी के अंदर ही तालाब होता है, नहीं, जो पानी है आपका वो तालाब के अंदर है, ठीक। अब आप कहोगे भैया पानी तो तालाब के बाहर भी होता है, बिल्कुल सही बात है। आप जब ज़बरदस्ती का सोचोगे ना तो पानी तो समुंदर के होता है, फिर मैं समुंदर की बात करूंगा आपके भैया यूनिवर्स में भी बहुत सारे ऐसे प्लैनेट्स हैं पाए गए हैं, नासा ने कहा है वहाँ भी पानी है। जब ज़बरदस्ती सोचने पे आ जाओगे ना तो कोई रेंज नहीं है। मिट्टी मैं कहूँगा अर्थ, आप कहोगे सर मून पे भी तो मिट्टी ही है, सही बात है। लेकिन जो क्वेश्चन की डिमांड है ना, ज़्यादा वैज्ञानिक बनने की ज़रूरत नहीं है। तालाब के अंदर पानी रहेगा और मिट्टी का एक अलग गोला बन जाएगा आपका मिट्टी का, ठीक। ये एक साधारण सा प्रश्न जिससे मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचने की ज़रूरत नहीं है, लेयर बाय लेयर सिंपल सोचने की ज़रूरत है, ठीक। तालाब आपको जो तालाब की बाउंड्री होती है मिट्टी की होती है, कोई कहेगा नहीं पत्थर की होती है, कोई कहेगा नहीं सीमेंटेड ईंटें की होती है, नहीं, सोचने के तरीके आपके हज़ार हैं और आपको पूरा अधिकार है। लेकिन अधिकार कब है ना, जब आप वैज्ञानिक बनने जाओ, जहां आप किसी डिबेट करो। जब यहाँ अपना उल्लू सीधा करना है, नंबर लेके निकलना है ना, तो तालाब को पानी को डाल देना तालाब के अंदर, मिट्टी का कर देना साइड, मिट्टी <coughs> ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चलिए ठीक है, ये वही सवाल इंग्लिश में है। अभी मैं ना, मैंने कल कहा था आपको ना कि मैं ओनली वाला कॉन्सेप्ट आपको जो है समझाऊंगा। ये ब्लैंक पेज नहीं आ रहा है, ऐसा करता हूँ ना मैं किसी पेज पे जाके ना डिलीट ऑल करके आप लोगों को, चलिए इस सवाल को मैं क्लियर ऑल करता हूँ। ऐसा इसमें ना काफ़ी जगह है, इस जगह में मैं आपको समझा दूंगा। एक बेटा से इसको मैं थोड़ा स्ट्रेच कर लूँगा ना तो ये थोड़ी जगह बड़ी हो जाएगी, ठीक।
समझ रहे हो? देखो ये है ना अपना उल्लू सीधा करना, ज़्यादा लकीर का फकीर नहीं बनना है, ठीक। चलिए <coughs> अब मैं आपको ओनली अ फ्यू का कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। ये आपके CUET के एग्जाम में अब तक तो नहीं आया है, लेकिन अब क्योंकि ये सारे एग्जाम्स में आ रहा है पिछले एक दो साल से, सारे एग्जाम्स में हमेशा कहता हूँ मैं, देखिए सारे एग्जाम्स में टाइम टाइम पे उनके पेपर्स देखता रहता हूँ। एग्जाम मुझे ना देना हो तब भी, देना हो तब भी, जैसे बैंकिंग के, एसएससी के, रेलवे के। अब एसएससी में भी दो है, सीजीएल है, सीएचएसएल है। तो उसमें क्या है ना, सिलोगिज्म में कुछ नई चीज़ें उसने इंट्रोड्यूस की है, ओनली का कॉन्सेप्ट यूज किया है। जैसे <coughs> पहला लाइन हम पढ़ते हैं, only a few, only a few A R B, ठीक, पहली लाइन दे देगा, <coughs> दूसरी लाइन दे देगा। अब समझ रहा मैं इसमें तीन चार कॉन्सेप्ट आप लोग करने की कोशिश करूंगा। ऑल बी आर सी, ठीक। तीसरा concept only, only, only C is D, ठीक। ये तीन कॉन्सेप्ट है, ये मैं समझाने का आपको प्रयास करता हूँ। और इसके बाद मैं कोशिश करूँगा आपको इधर और का एक कॉन्सेप्ट समझा पाऊँ, इधर और क्या होता है, इधर और आपके इसमें देखिए जैसे यहाँ पे, यहाँ पे नीदर वन और नॉट टू दिया हुआ है ना, वो दे देगा ईदर वन और टू, अर्थात दोनों में से कोई ना कोई सही है। अभी मैं इसको, इसको सॉल्व करने के बाद उसको कराऊंगा, ठीक। <coughs> Only a few A R B, इसका डायग्राम कैसा बनता है आप समझो। देखिए आप इसको सीख लो, हो सकता है आपके एग्जाम में यूसीयूटी न दे, लेकिन अब क्योंकि उसने सिलोगिज्म लिखा हुआ है, सिलोजिज्म लिखा हुआ है और ये सिलोजिज्म का पार्ट है, इसलिए मेरी मजबूरी ही नहीं है, मेरे लिए ज़रूरी है कि मैं आपको पढ़ाऊँ ये, ठीक। अभी देखो आप, ये ए है only a few A R B, ठीक है, ये ए हो गया बी। अब ओनली अ फ्यू जब आ गया ना, इसका मतलब है ना कि थोड़ा सा ए तो बी है, लेकिन बाकी ये जो ए है वो बी नहीं है, समझ गए आप। इसका मतलब है ये सम से थोड़ा सा अलग है। अब बी का एक, ए का थोड़ा सा एक पार्ट हम उठा लेते हैं और इसको बी से नॉट कर लेते हैं, यही इसका सही डायग्राम है। Only a few A R B का मतलब होता है some A are B and some A are not B. इसका कतई ये मतलब नहीं है कि सम बी और नॉट ए, बी तो पूरा का पूरा ए हो सकता है, पर ए अब पूरा का पूरा ए बी के अंदर नहीं जा सकता है। ये आप समझ गए ओनली का। उसके अलावा दिया हुआ है ऑल बी आर सी, ये समझो आप। अब जितने भी बी है ना ये सब सी के अंदर आएंगे, ठीक। Only C is D, only C is D, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है आप लोग के लिए भी नया है और बाकी एग्जाम्स में भी ये पिछले एक दो साल में ही आया हुआ है। ओनली वाले कॉन्सेप्ट में लड़के बहुत, लड़के बहुत गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं? ओनली सी इज डी का मतलब देखिए क्या है, समझो। ओनली सी इज डी का मतलब है।
केवल और केवल, इसका डायग्राम ऐसे बनता है, ओनली सी इज डी का मतलब होता है ऑल डी आर सी पहली चीज़, लेकिन ऑल में एक चीज़ ये है ना कि इसके अंदर अब दूसरा घुसपैठ कर सकता है, बी आ सकता है, ए आ सकता है, एफ आ सकता है, लेकिन जब ओनली लग जाता है, ओनली सी इज डी का मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ सी ही बी हो सकता है, और पूरा का पूरा जो डी है वो सी के अंदर होगा, और डी का कोई भी पार्ट सी के अतिरिक्त और कहीं नहीं जा सकता, यानी इसमें अब बी का घुसपैठ नहीं हो सकता, किसी का घुसपैठ, यानी कि यहाँ पे बन जाएगा आपका डी, और ये डी ना बी के अंदर जा सकता है, ना ए के अंदर, ना ही किसी और के अंदर जा सकता है। ये तीन चीज़ें, ये वीडियो इतना पार्ट जो लास्ट का एक दो तीन मिनट जितने भी देर मैंने समझाया, इसको जो है आप अच्छे से याद कर लो, रख लो, आपके नए क्वेश्चंस के लिए मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है, जो क्वेश्चंस आपका CUET दे सकता है। और मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि इस बार ओनली, मैं तो थोड़ा मैं कंफ्यूज नहीं देगा, लेकिन ओनली अभी ज़रूर देना चाहिए, देना चाहिए। जिस तरीके से उसका अपग्रेडेशन हो रहा है ना, वो यहाँ तक आएगा इस बार। और इधर और के क्वेश्चंस मैंने पिछली बार नहीं देखे, लेकिन अभी मैं आपको जो है इधर और का क्वेश्चन कराता हूँ, ठीक। अब इधर और क्या है, इधर और का मतलब समझिए, दो लोग हैं, ए है और एक बी है, इन दोनों के बीच में हमको पता ही नहीं है क्या संबंध है। अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ A is greater than B, ये पहला ऑप्शन हो गया। यहाँ दूसरा ऑप्शन आ जाएगा A is lesser than C, lesser than B, lesser than और इक्वल टू। <coughs> अब आप दोनों को देखो, अच्छा दो लोगों के बीच में तीन रिलेशन ही मैक्सिमम हो सकते हैं, या तो जैसे मैं हूं और आपके विनय सर हैं, अब दो, आपको दोनों लोगों की उम्र नहीं पता है, तो आप बोलोगे पहली लाइन है कि या तो वैभव सर बड़े हैं उम्र में, या तो विनय सर बड़े हैं, या फिर दोनों बराबर हैं। ये तीन ऑप्शन अधिकतम हो सकते हैं। अब कोई बोल दे पहला ए है कि यार वैभव भैया विनय भैया से बड़े लगते हैं, ठीक। दूसरा आ जाए कि नहीं नहीं, या तो विनय भैया वैभव भैया से बड़े हैं या बराबर हैं, ठीक। अब यहाँ पे आ जाते क्या होगा, या तो ऑप्शन एक सही है, ठीक, इधर वन और टू, बस यही इधर और का कॉन्सेप्ट है। अब आप इसको ऐसे समझो कि हम दोनों में, अब इन दोनों के अलावा इन दोनों में कोई रिलेशन और बन सकता है, आप बना सकते हो क्या? आप कहोगे इज इक्वल टू बी, जैसे ही आप इज इक्वल टू बी कहोगे वैसे ही दूसरा सही हो जाएगा, बिल्कुल भैया मैंने तो कहा था छोटा है बराबर है। <coughs> या आप कहोगे A is greater than B, जैसे आप ये कहोगे हाँ मैंने कहा तो था पहला इधर अथवा या तो पहला सही है, या फिर आप कहोगे जो है A is less than B, फिर भी मैं कहूँगा हाँ ये है तो ठीक है बराबर या ठीक है। तो दो लोगों के बीच में अधिकतम नहीं जानकारी हो तो तीन रिलेशन ही बन सकते हैं, या तो ए बड़ा है या तो बी बड़ा है या फिर दोनों बराबर हैं। अब ये आपके सिलोगिज्म में ये कैसे यूज होता है मैं करके दिखा देता हूँ। कुछ लोग बोलते हैं डायरेक्ट ऐसे ऐसे टिप्स, और ये अगर नॉट आए सम आए तो याद कर लो। मैं हमेशा उस तरह का एक टीचर हूँ कि रट्टा मारने के मैं हमेशा खिलाफ रहता हूँ, तो थोड़ा मैं आपको और उसको कॉन्सेप्ट के साथ समझाने का प्रयास करता हूँ।
<coughs> जैसे some A are B, some A are B, दूसरे लाइन में some A are not B, ठीक ठीक है। तीसरी, तीसरा दे दे ऑल ए आर बी। ये तीन लाइनें आप देखो, सम ए आर बी अगर ये ऑप्शन में दिया रहे पहला, दूसरा दिया रहे सम ए आर नॉट बी, तीसरा ऑल ए आर बी। देखिए <coughs> ये दोनों जो लाइंस है ना ये कम्प्लीमेंट्री हैं, ठीक है। अच्छा मैं कहता हूँ ये ए है और ये बी है, ठीक। इन दोनों के बीच में अगर पहली लाइन का है some A R B, some A are not B, या ऐसे समझो आप, या तो पहला सही होगा या फिर दूसरा सही होगा। अब कहो दोनों सही हो जाए तो ये थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन ये संभावना हमेशा बनी रहती है। कैसे बनी रहती है? ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, ठीक। और मैं कहूँ ये ऐसे बन गया, तो यहाँ तो यार आप देख रहे हो सम ए आर बी भी है, some A are not B भी है, बिल्कुल यहाँ तो दोनों सही है। लेकिन जब जानकारी नहीं दी है, जब हमें नहीं ज़्यादा पता है, तो सम ए आर बी या some A are not B अगर ये दिया हुआ है तो इन दोनों में से कोई ना एक एक जरूर सही होगा, तो इधर वन और टू हो जाएगा। यहाँ पे देखते हैं some A are not B, all A R B. अभी इन दोनों में से ऑल ए आर बी, अब कोई भी इमेज आप बना लो, आप कोई भी इमेज बना लो, आप हमेशा पाओगे कि इन दोनों में से कोई ना एक फॉलो कर रहा है। अब ऐसे समझो आप some A are not B, A हमने बनाया, ए हमने बी बनाया, ठीक। यहाँ का ए का कुछ पार्ट हमने नहीं किया, ठीक। अभी आप समझो some A are not B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा, और जैसे ही आप ए को पूरा कर दोगे बी के अंदर, ए को पूरा कर दोगे बी के अंदर, वैसे ही आपकी दूसरी लाइन सही हो जाएगी। देखिए मैं थोड़ा जो चीज़ें बता रहा हूँ ना, हो सकता है आपको एक बार में ना समझ में आए, इस वीडियो को आप दो बार देखना, थोड़े से इससे रिलेटेड मैं सवाल आपको दे दूंगा तो आपको ये बेहतर समझ में आएगा, ठीक है। <coughs> ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आ देखिए सिलोगिज्म और Venn Diagram के लिए मुझे लगता है जितने क्वेश्चंस मैंने कराए, जो चीज़ें आपको बताई, इसके अतिरिक्त अब कुछ आने वाला नहीं है। और अगर कुछ आने की संभावना होगी तो मैं बिल्कुल इन सब जितने भी टॉपिक्स मैं करा रहा हूँ ना, मैं इनकी एक बार रिक्लास रिक्लास जरूर लूँगा आपके एग्जाम से एक महीने पहले। क्रैश कोर्स समझ लो, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए उसके लिए। बिल्कुल आपका जो कोई क्वेश्चन रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा मैं उस टाइम जो है ना आपको कॉन्सेप्ट नहीं बताऊंगा, सिर्फ क्वेश्चंस कराऊंगा, और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको कराऊंगा एडवांस लेवल के, जिनको आप कर लोगे ना फिर आपको रीजनिंग में परेशान होने की जरूरत नहीं है कहीं से भी, ठीक। तो चलिए इसी के साथ जो है क्लास को विराम देते हैं। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, प्रसन्न रहिए, ठीक।